Hello everyone, welcome to GateExcellence. इस लेक्चर में हम लोग solar cell and photo diode की स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Solar cell की। तो देखिए Solar cell क्या करता है, आप हम लोगों ने एलईडी की स्टडी की है। एलईडी में क्या हो रहा था, वो इलेक्ट्रिकल पावर को ऑप्टिकल पावर में जनरेट कर रहा था। मीन्स हम लोग उसके अंदर इनपुट में क्या दे रहे थे, इलेक्ट्रिकल पावर दे रहे थे और हमको आउटपुट में ऑप्टिकल पावर मिल रही थी। ठीक है, Solar cell में क्या होगा, इसका जस्ट ऑपोजिट होता है। That means solar cell के अंदर हम लोग इसके अंदर लाइट इंसिडेंट करेंगे। ओके, हम लोग इसमें लाइट इंसिडेंट करेंगे और हमको रिजल्ट में एक करंट मिलेगी या फिर कोई एक इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी मिलेगी। ठीक है, तो ये आपका Solar cell में इसका रिवर्स प्रोसेस होता है। जो Solar cell होता है वो फोटोवोल्टिक इफेक्ट पे वर्क करता है। ठीक है, जैसे हम लोगों ने स्टडी किया था एलईडी जो है वो इलेक्ट्रोलुमिनेसेंस पे प्रिंसिपल पे वर्क करता है, वैसे ही आपका जो Solar cell है वो फोटोवोल्टिक इफेक्ट पे वर्क करता है। ठीक है, अब फोटोवोल्टिक इफेक्ट ये क्या है, देखिए फोटो जो वर्ड है उसका मीनिंग है फोटोन से रिलेटेड। ठीक है, तो Solar cell के अंदर हम लोग क्या करते हैं, इट्स बेसिकली diode ही होता है, एक पीएन जंक्शन diode है। ये आपका पी रीजन है, ये आपका एन रीजन है, ये डिप्लेशन विथ हो गई और ये जंक्शन हो गई। और आपने क्या किया, जो डिप्लेशन विथ होती है उस पर हम लोग क्या करते हैं, एक लाइट को फॉल करते हैं। ठीक है, लाइट, अब हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, Solar cell, तो कौन सी लाइट होगी, दिस इज सनलाइट। ओके, हम लोग यहाँ पे सन, आप लोगों ने Solar cell आपके डेली लाइफ में देखे होंगे और आजकल उनका बहुत ज्यादा यूज भी होने लगा है एनर्जी को सेव करने के लिए। ठीक है, तो जब ये हम लोग सनलाइट, अब सनलाइट के अंदर क्या है, फोटोन्स ही हैं, तो जब इस पे फोटोन हम लोग अप्लाई करते हैं तो फोटोन हम लोगों ने कहाँ पे फॉल की है, जो जो ये डिप्लेशन विथ होती है उसी पर हम लोग फॉल करते हैं। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट। तो क्या करते हैं, तो फोटो तो ये वाले फोटोन के लिए आ गया। वोल्टेइक इफेक्ट, तो क्या होता है ना कि जब हम लोग इस पे सनलाइट फॉल करेंगे तो इस जंक्शन के अक्रॉस एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, अभी हम लोग देखेंगे कि कैसे क्रिएट होगा। तो वो जो फोटोन से हमारा क्या हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया, एक वोल्टेज आ गया, यहाँ पे कुछ वोल्ट आ गया, तो उसको हम लोग बोलते हैं फोटोवोल्टिक इफेक्ट। ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट आपको ये क्लियर हुआ कि ये फोटोवोल्टिक इफेक्ट क्या होता है। फोटोवोल्टिक इफेक्ट ये होता है कि ये एक फोटोन एनर्जी को आपके क्या करेगा, वोल्टेज में कन्वर्ट करेगा। ओके, ठीक है, दूसरी चीज ये सोलर एनर्जी को क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये हम लोग यहाँ से सनलाइट इस पे फॉल कर रहे हैं तो सोलर एनर्जी आ गई और वहां से हमको क्या मिल गई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। जो वोल्टेज और आपके करंट है ये क्या है, इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज है, तो हमको इसमें पोटेंशियल डिफरेंस मिल रहा है, हमको यहाँ पे करंट मिल रही है, तो हमारे ये क्या हो गया, इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज हमको मिलने लगी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी हमको मिल गई, तो इसने सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया। ठीक है, तो ये इसका प्रोसेस रहता है, ये इसकी रहती है। तो क्या होता क्या है इसके अंदर कि, और हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले एक पीएन जंक्शन diode लेते हैं, जो नॉर्मल diode है उसको हम लोगों ने लिया।
और अब हमको पता है कि जब इक्विलिब्रियम में आपका पीएन diode होता है तो उसके अंदर क्या रहती है, एक ड्रिफ्ट करंट फ्लो होती है और एक डिफ्यूजन करंट फ्लो होती है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो होती है और दोनों एक दूसरे के अमाउंट में इक्वल होती है और नेग्लेक्ट कर देती है एक दूसरे को, और हमारा जो जीरो रह जाता है पूरा का पूरा नेट करंट। तो अभी सपोज करो यहाँ पे हम लोगों ने लाइट नहीं फॉल की है, आपका इक्विलिब्रियम में ही है। जब इक्विलिब्रियम में है तब इसके अंदर ड्रिफ्ट और डिफ्यूजन दोनों करंट फ्लो हो रही है, ठीक है। अब हम लोगों ने इसको क्या कर दिया, जो P और N है ना उसको हम लोगों ने शॉर्ट सर्किट कर दिया, ठीक है। जब आप P और N को शॉर्ट कर सर्किट कर देते ना तब भी इसके वर्किंग पे इफेक्ट नहीं पड़ता। आई मीन इसमें अभी भी आपके ड्रिफ्ट और डिफ्यूजन करंट जो है वो इक्वल अमाउंट में फ्लो होती रहेगी और ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्लो होती रहेगी, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया इसका जस्ट अभी जब तक आप लोगों ने लाइट फॉल नहीं की तब तक की स्टडी। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर लाइट फॉल करेंगे। तो हम लोगों ने पढ़ा था एक्सेस कैरियर जनरेशन के बारे में, तो वही केस हो गया यहाँ पर। जब हम लोगों ने यहाँ लाइट फॉल की तो अब यहाँ पर जंक्शन पर आपके क्या आएंगे, एक्सेस कैरियर आएंगे। क्या आएंगे, एक्सेस कैरियर्स। कहाँ आएंगे, जंक्शन पर या फिर डिप्लेशन विथ में। जंक्शन पर या फिर डिप्लेशन विथ में आपके क्या आ जाएंगे, आपके एक्सेस कैरियर्स आ जाएंगे, ठीक है। अब हमको पता है एक्सेस कैरियर्स और यहाँ पर ये पॉजिटिव चार्ज है, इधर नेगेटिव चार्ज है, तो क्या होगा, ड्रिफ्ट होंगे। तो जो ये एक्सेस कैरियर्स है ये क्या होंगे, ड्रिफ्ट होंगे। मतलब जो आपके इलेक्ट्रॉन्स है वो इस डायरेक्शन में जाएंगे और जो होल्स है वो आपके इस डायरेक्शन में ड्रिफ्ट होंगे, ठीक है। तो यहाँ से अब इन चार्जेस का क्या होना स्टार्ट हुआ, ड्रिफ्ट होना ये स्टार्ट हुए, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा आपके होल्स आ गए, यहाँ पर कुछ इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा आ गए ड्रिफ्ट प्रोसेस से, ओके। तो अब ये ड्रिफ्ट होने के बाद अब यहाँ इस एज पर कंसंट्रेशन क्या हो गई, होल्स की इंक्रीज हो गई, और यहाँ पर एज पर इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन इंक्रीज हो गई। तो अब क्या स्टार्ट हो जाएगा, डिफ्यूजन। ये हम लोगों ने स्टडी किया है। तो अब यहाँ पर डिफ्यूजन स्टार्ट हो जाएगा और एक करंट आपकी फ्लो होने लग जाएगी, ठीक है। तो अब ये करंट देखिए, होल आपके इस डायरेक्शन में जा रहे तो करंट भी कैसे जाएगी, इस डायरेक्शन में, और इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में जा रहे तो उसकी वजह से करंट भी इस डायरेक्शन में। तो इसके अंदर जो करंट फ्लो होने लगी वो किस डायरेक्शन के अंदर फ्लो होगी, एन टू पी। तो अब जब हम लोगों ने लाइट फॉल की है Solar cell पे, तो इसके अंदर से आपके करंट फ्लो होने लग गई फ्रॉम एन टू पी। मतलब अब नेट करंट आपकी क्या है, जीरो नहीं रही है। अब क्यों, क्योंकि आपका जो ड्रिफ्ट प्रोसेस है वो क्या हो गया, इंक्रीज हो गया डिफ्यूजन से। जितने डिफ्यूज हो रहे थे अब उससे ज्यादा क्या हो रहे हैं, ड्रिफ्ट हो रहे हैं, क्योंकि हमारे पास एक्सेस कैरियर्स आ गए, ठीक है।
तो हमको क्या मिल गई, एक्स्ट्रा करंट मिल गई। और अब नेट करंट जो है हमारी जीरो नहीं रही, हमको एक I S C current मिल गई। क्यों, since it is short circuited, हम लोगों ने पी एन जंक्शन को क्या किया हुआ है, शॉर्ट सर्किट किया हुआ है, तो ये एक शॉर्ट सर्किटेड करंट हम लोगों ने इसको नाम दे दिया कि शॉर्ट सर्किट है और हमको इसमें देख करंट मिल गई। देखिए हमने एक्सटर्नली कुछ वोल्टेज अप्लाई नहीं किया है, फिर भी इसके अंदर क्या हमको क्या मिल गई, करंट मिल गई, ठीक है ना। तो देखिए कितनी अच्छी है फिजिक्स और ये सब जो भी है। तो हमको I S C current मिल गई, कहाँ से कहाँ, फ्रॉम एन टू पी, ठीक है। तो यहाँ तक तो ये हुआ। अब हम लोग क्या करते हैं, जब हम लोग एक बार इस पे लाइट फॉल करा देते हैं और इसके अंदर I S C जब फ्लो होना स्टार्ट हो जाती है, तो ह-, हम इस सर्किट के अंदर एक रेजिस्टेंस इंक्लूड कराते हैं। क्या इंक्लूड कराते हैं, एक रेजिस्टेंस इंक्लूड कराते हैं, ठीक है। तो ये सहारा तो सेम रहा। अब देखिए आपको पता है कि जब भी कोई करंट रेजिस्टेंस के थ्रू होकर जाती है तो वहां पर एक क्या कर देती है, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर लेगी। करेगी कि नहीं करेगी, सबने पढ़ा है ना। ये एक आपका रेजिस्टेंस होता है और इससे अगर I current जाती है तो इसके बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस आ जाता है, वी, वी कितना होता है, आई इंटू आर। तो अब इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस भी क्या आ जाएगा, एक पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा, जिसको हम लोग लेट से नाम देते हैं वी एफ, ठीक है। तो अब ये वी एफ कितना होगा, I S C into R, क्योंकि ये I S C पूरी की पूरी इसमें से फ्लो होगी, ठीक है। अब देखिए ये करंट यहाँ से एंटर कर रही है, यहाँ एडजस्ट कर रही है, इसका मतलब पॉजिटिव टर्मिनल ही हो गया, नेगेटिव टर्मिनल ही हो गया। अब क्या हो रहा है कि आपका जो पहले आपका पी एन क्या था, शॉर्ट सर्किट था, उन दोनों के बीच कोई पोटेंशियल डिफरेंस अभी तक नहीं था, बट अब क्या हुआ है कि ये जो पी है वहां पर क्या आ गया, पॉजिटिव वोल्टेज आ गया और एन साइड में क्या आ गया, नेगेटिव। मतलब हायर पोलैरिटी आपकी कनेक्ट हो गई है पी से और लोअर पोलैरिटी हो गई है एन से, ठीक है ना। तो ज-, इसका मतलब आपका इस केस के अंदर VP is greater than VN हो गया। और जब VP greater than होता है वीएन तो हम लोग क्या बोलते हैं कि सर्किट किस में आ गया, फॉरवर्ड बायस में। सर्किट किस में आ गया, फॉरवर्ड बायस में आ गया, ठीक है। तो अब क्या होगा, और फॉरवर्ड बायस की वजह से क्या होता है, एक फॉरवर्ड करंट फ्लो होती है, हम लोगों ने स्टडी किया तो, और वो किधर से फ्लो होती है, पी टू एन फ्लो होती है। It means वो करंट किधर फ्लो होगी, आपके इधर फ्लो होगी एक करंट, और उसको हम लोग नाम दे देते हैं I F, forward current, ठीक है। क्योंकि इसने इसको फॉरवर्ड बायस कर दिया और फॉरवर्ड बायस के अंदर आपके P to N current flow होती है, तो आपकी एक करंट इधर भी फ्लो होने लग जाएगी। तो अब इस सर्किट के अंदर दो करंट फ्लो हो रही है, उसको हम लोग नाम दे देते हैं आई, ठीक है, आई। और आई हम लोग जो कंसिडर कर रहे हैं वो हम लोग बोल रहे हैं कि चलो एन टू पी हमारी I current flow हो रही है, तो I current कितनी हो जाएगी, जो आपकी I S C current थी माइनस आपकी ये जो I F current है वो।
Is this clear? यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है ना। अब आपके दो करंट हो गई और माइनस क्यों आया, क्योंकि दोनों क्या है ऑपोजिट डायरेक्शन में। आई को मैंने पॉजिटिव, आई को मैंने बोला है कि एन टू पी फ्लो हो रही है, तो ठीक है, तो पॉजिटिव वाला जो एन टू पी आ रही है वो पॉजिटिव हो जाएगी, जो पी टू एन फ्लो हो रही है वो नेगेटिव आ जाएगी, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखिए ये जो आई एफ है ये हमारी क्या है, फॉरवर्ड बायस करंट, और इसकी वैल्यू हम लोगों ने स्टडी की है कितनी होती है, I naught e to the power Q V F upon K T, यही तो होती है, ठीक है। तो आपकी टोटल करंट आई कितनी हो जाएगी, जो आपकी शॉर्ट सर्किटेड करंट है वो minus I naught e to the power Q V F by K T, और वेयर आपकी ये आई नोड क्या है, reverse saturation current, reverse saturation current, clear. अब देखिए I equals to I S C minus I F हो गया, ठीक है। अब क्या होगा अगर ये रेजिस्टेंस की वैल्यू, अब देखिए इसका मतलब जो आपकी पहले I S C flow हो रही थी अब उससे कम होगी करंट, ठीक है। अगर हम इस रेजिस्टेंस को लेट्स से वेरिएबल रेजिस्टेंस है और इस रेजिस्टेंस की वैल्यू हम लोग चेंज करते रहे करते रहे करते रहे, तो इसको जब हम चेंज करेंगे तो आपकी ये I F भी क्या होगी, चेंज होगी, ये भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो आपकी जो नेट करंट क्या होती जाएगी, और कम होती जाएगी और कम होती जाएगी। तो एक पॉइंट ऐसा आएगा जहां पे आपकी जो ये I S C और I F है ना, ये क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी। मतलब जितनी आपकी N to P current flow हो रही है I S C, उतनी ही अमाउंट की आपकी जो करंट है I F वो फ्लो होने लग जाएगी पी टू एन, ठीक है। तो I S C minus I F और I F और I S C equal हो जाएगा, तो ये रिजल्टेंट कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो उस केस के अंदर आपके सर्किट के अंदर कोई करंट फ्लो नहीं होगी, ठीक है। तो इसीलिए रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है Solar cell के अंदर, ठीक है, क्योंकि किसी रेजिस्टेंस की वैल्यू के लिए आपको कोई नेट करंट जीरो नहीं मिलेगी, तो हमारा पर्पज ही खत्म हो जाएगा। हम लोग तो इसलिए यूज में ले रहे हैं ना Solar cell की, हमको कोई नेट करंट मिले, ठीक है। तो उस केस के अंदर क्या हो जाएगा, नेट करंट जीरो हो जाएगी। और देखिए नेट करंट जीरो कब होती है, ओपन सर्किट के अंदर ना, जब आपका ओपन सर्किट रहता है, ओपन सर्किट आप लोगों ने नेटवर्क थ्योरी के अंदर ये स्टडी किया होगा कि ओपन सर्किट के अंदर से कोई करंट फ्लो नहीं होती है, ठीक है। तो इसका मतलब वो उसको हम लोग एक ट्रीट करते हैं ओपन सर्किट की तरह, ठीक है। तो जब जिस वोल्टेज पे, मतलब वीएफ की जिस वैल्यू पर आपकी आईएससी और आईएफ इक्वल हो रही है, वहां पर आपकी टोटल करंट जीरो हो जाती है, तो उस वोल्टेज को हम लोगों ने नाम दे दिया ओपन सर्किटेड वोल्टेज, ठीक है। क्योंकि उस सर्किट, उस वोल्टेज की, इस जो वीएफ की जो वो वैल्यू है, वहां पर क्या हो रहा है, आपका सर्किट ओपन सर्किट की तरह बिहेव कर रहा है, उसमें नेट करंट जीरो फ्लो हो रही है, तो उस वोल्टेज की वैल्यू को हम लोग नाम दे देते हैं ओपन सर्किट वोल्टेज। मतलब वीएफ की ही कोई पर्टिकुलर वैल्यू है उसको हम लोग नाम दे देते हैं वीओसी, और वीओसी पे जो टोटल करंट है वो कितनी फ्लो होती है, जीरो, ठीक है। और जब आपका वीएफ जीरो है उस केस के अंदर आपकी IF zero हो जाएगी, तो उस केस के अंदर आपकी जो टोटल नेट करंट है वो कितनी फ्लो होगी, आईएससी, ठीक है। और ये जो आईएससी करंट है ना, ये हम लोग जो लाइट फॉल करते हैं।
उसकी कुछ पावर होती है, ठीक है। ये जो हम लोग लाइट फॉल करेंगे इसकी कुछ इंटेंसिटी होगी या कुछ पावर होगी जिसको हम पी ऑप्ट नाम देते हैं, दैट इज ऑप्टिकल पावर, ठीक है, उस पर ये डिपेंड करती है, ठीक है। ये जो ऑप्टिकल पावर होती है ना, इसकी यूनिट होती है वॉट पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके। तो ये जो आपकी करंट होती है आईएससी, ये ऑप्टिकल पावर पर डिपेंड करती है और इसकी यूनिट, ऑप्टिकल पावर की यूनिट होती है वॉट पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो गया। अब देखिए, अब हम लोग VOC की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। तो at VF equals to VOC, मतलब जब आपका जो फॉरवर्ड बायस वोल्टेज है वो अगर VOC के इक्वल हो जाए, उस केस के अंदर आपकी I की वैल्यू कितनी है, जीरो। तो यहाँ पे पुट कीजिए zero equals to ISC minus I naught e to the power Q VOC by K T, ठीक है। अब ये इधर आ जाएगा तो ISC डिवाइड बाई मैं आई नॉट कर देती हूँ equals to e to the power Q V O C by K T. तो ये नेचुरल लॉग अगर हम लोग ले ले तो natural log I S C by I naught K T by Q, तो ये आपका क्या आ जाएगा वी ओ सी, मतलब जो ओपन सर्किटेड वोल्टेज है उसकी वैल्यू, उसका जो फॉर्मूला होता है वो इतना होता है, कितना, K T by Q natural log I S C by I naught, ठीक है। ये आपका क्या होता है, ओपन सर्किटेड वोल्टेज, ठीक है। ये समझ में आ गया आप लोगों को यहाँ तक। अब इसके अंदर कुछ फॉर्मूलाज रहते हैं, हम लोग पहले ग्राफ देख लेते हैं। इसके अंदर क्या रहता है कि ये आपका, इसके अंदर करंट क्या हो रही है, एन टू पी फ्लो हो रही है, और एन टू पी करंट को हम लोगों ने बोला चलो नेगेटिव लेते हैं, ठीक है। तो ये आपकी आई है और negative N to P flow हो रही है, आई एन टू पी, तो हम लोगों ने इसको नेगेटिव ले लिया, और ये आपका है वी एफ, ठीक है। तो वी एफ आपका पॉजिटिव था तो हम लोगों ने ये पॉजिटिव ये नेगेटिव तो फोर्थ क्वाड में आ गया, ठीक है। अब देखिए क्या हो रहा है कि जब आपका वी एफ जीरो है उसके अं-, उस केस में आपकी करंट कितनी फ्लो हो रही थी, short circuited current I S C. अब जैसे जैसे आपका ये जो वी एफ है इसकी वैल्यू इंक्रीज होती है, अभी आप सिर्फ ये वाला ग्राफ ही देखिए, ठीक है। तो जैसे जैसे वी एफ इंक्रीज होगा तो वी एफ इंक्रीज होगा तो आपकी I F भी क्या होगी, इंक्रीज होगी, और I F इंक्रीज होगी तो आपकी जो नेट करंट आई है वो क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो अब आई क्या हो रही है, देखिए डिक्रीज हो रही है। तो जैसे जैसे आपका वी एफ इंक्रीज हो रहा है वैसे वैसे आपकी I F क्या हो रही है, तो I S जो आई है वो क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। ये कांस्टेंट नहीं है, ये थोड़ा ऐसे है, ठीक है, ये ऐसे है, ठीक है, ये ऐसे कांस्टेंट नहीं है, ये डिक्रीज हो रही है वैल्यूज। यहाँ पर ये है, इस पॉइंट पर ये है, इस पॉइंट पर ये है, ऐसे क्या हो रही है आपकी करंट की वैल्यू डिक्रीज हो रही है। ये भी कांस्टेंट नहीं है, ये थोड़ा ऐसे है, ठीक है।
तो ये समझ में आया आप लोगों को। अब अगर हम लोग क्या करें कि जो इंटेंसिटी है लाइट की वो इंक्रीज कर दें तो आपकी जो आईएससी करंट है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो जब आप लोगों ने लाइट इंक्रीज कर दिया, आपकी जो आईएससी करंट है इंक्रीज हो जाएगी, तो अब जो आपके ओपन सर्किटेड वोल्टेज की वैल्यू है वो भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। सपोज ये अगर थ्री वोल्ट आ रहा था तो अब आप लोगों ने जब आईएससी इंक्रीज कर दी तो ये फाइव वोल्ट आ जाएगा, ठीक है, इसकी वैल्यू फाइव वोल्ट हो जाएगी। मीन्स अब ये और आगे जाके हमारी और ज्यादा वोल्टेज की वैल्यू पर जो आपकी नेट करंट होगी वो जीरो होगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपका वोल्टेज इंक्रीज हो रहा है और ये करंट जो है वो डिक्रीज हो रही है, और जब आपकी करंट मैक्सिमम है तब वोल्टेज मिनिमम है, और जब वोल्टेज मैक्सिमम है तब करंट मिनिमम है, ठीक है ना। तो एक पॉइंट ऐसा आएगा, तो हर पॉइंट पर अगर हम लोग करंट और वोल्टेज का मल्टीप्लिकेशन ले, करंट और वोल्टेज का मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, पावर होता है, ठीक है। तो सपोज करो मैंने इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर मैंने लिया कुछ मल्टीप्लिकेशन लिया कि यहाँ का वोल्टेज V1 है और यहाँ की करंट है वो I S one, I S one, I S A है, ठीक है। तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन मतलब कोई एक पावर मिली मुझे P1। ऐसे ही मैंने दूसरा कोई पॉइंट लिया P2, तो ऐसे मैंने हर पॉइंट पर क्या की, कैलकुलेट की बहुत सारी पावर, और मैंने देखा कि मैक्सिमम पावर कहाँ मिल रही थी, तो मैक्सिमम पावर यहाँ कहीं मिड में मिल रही थी, ठीक है, यहाँ कहीं मिड में। तो इसको हम लोग जिस पॉइंट पर हमारी पावर मैक्सिमम होती है उसके कॉरेस्पॉन्डिंग वोल्टेज को हम लोग बोलते हैं वीएम और उसके कॉरेस्पॉन्डिंग करंट को हम लोग बोलते हैं आईएम, ठीक है। तो V M into I am जो हो जाएगी वो आपकी पी मैक्सिमम होती है। पी मैक्सिमम कितनी होती है, V M into I am, ठीक है। तो वी एम और इंटू I am ये मत कर देना कि मैक्सिमम वोल्टेज और मैक्सिमम करंट कितनी है, नहीं, हमारे हर पॉइंट ग्राफ के हर पॉइंट पे आपके पावर की वैल्यू हम लोगों ने कैलकुलेट की और हम लोगों ने देखा कि मैक्सिमम कितनी आ रही है, ठीक है। तो वो हमको पता चला मिड में कोई पॉइंट है, उस पॉइंट पर जो वोल्टेज को हमने नाम दे दिया वी एम और उसकी कॉरेस्पॉन्डिंग करंट को नाम दे दिया I am, तो वी एम इंटू I am पे हमारी मैक्सिमम पावर मिल रही है। और इसमें वैसे देखा जाए ग्राफ में तो ग्राफ की जो मैक्सिमम करंट है वो कितनी है, I S C, और मैक्सिमम वोल्टेज कितना है, वी ओ सी। तो एक्चुअल में तो इस सर्किट के अंदर हमारी मैक्सिमम पावर थ्योरेटिकली कितनी आनी चाहिए थी, I S C into V O C. मतलब जब आपकी करंट I S C है उसी टाइम पे आपके वोल्टेज की वैल्यू वी ओ सी होती, तब उस केस के अंदर आपके सर्किट के अंदर मैक्सिमम पावर जो होती वो फ्लो, मैक्सिमम पावर हमको मिलती है ना। तो मैक्सिमम पावर थ्योरेटिकली, तो इसको बोलते हैं थ्योरेटिकल पावर, तो वो कितनी होती है, I S C into V O C, ठीक है। और ये हो गई आपकी पी मैक्सिमम, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ।
अब देखिए हमारे पास कुछ फॉर्मूलाज है। एक फॉर्मूला होता है फिल फैक्टर। फिल फैक्टर होता है P maximum divide by theoretical power, ठीक है। मीन्स आपकी कितनी मैक्सिमम पावर है और आपकी थ्योरेटिकल पावर कितनी है। तो मैक्सिमम पावर हमने अभी देखा कितनी है, P M into I M, और थ्योरेटिकल पावर कितनी है आपकी I S C into V O C, यहाँ पे V M into I M है, ठीक है। तो ये हो गया। फिर आपके आती है एफिशिएंसी। एफिशिएंसी है कि electrical output power divided by incident optical power. Efficiency मतलब एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है कि ये जो भी हमारा वर्क रहता है, जैसे मुझे कोई, हम, मुझे कोई काम टास्क दिया, ठीक है, और मैं कितना एफिशिएंटली उस टास्क को कर रही हूँ, मतलब मुझे कुछ इनपुट दिए गए और मैंने उनसे कुछ आउटपुट जनरेट किया, तो मैंने कितना मैक्सिमम यूटिलाइज किया उन इनपुट को, कितना मैं अच्छे से उस इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट कर पाई, वो मेरी एफिशिएंसी है। तो जितना अच्छा मेरा आउटपुट होगा उतना ही अच्छी मेरी क्या होगी, एफिशिएंसी होगी। तो वही चीज है कि हमने इसको ऑप्टिकल पावर इंसिडेंट करवाई, मतलब इसके इनपुट में ऑप्टिकल पावर आई, उसने कितनी ऑप्टिकल पावर को, अ, अ, इसमें इलेक्ट्रिकल पावर में कन्वर्ट कर दिया, ये इसकी क्या हो गई, एफिशिएंसी हो गई, ठीक है। और आपकी जो मैक्सिमम ईटा कितना हो जाएगा, तो इसको आप लोग क्या बोल सकते हो, जो ऑप्टिकल पावर है पी ऑप्टिकल डिवाइड बाई आपके इंसिडेंट, सॉरी ऑप्टिकल तो ऊपर आ रही है और ऊपर आपके क्या आ जाएगा V into आई, ठीक है। और आपके ईटा मैक्सिमम क्या होगा कि जब आपके जो कितनी मैक्सिमम आउटपुट हमको मिल रहा है, जो आपकी आउटपुट पावर है उसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या है, तो हमको पता है हमारी मैक्सिमम कितनी थी, P max divide by P opt, ये क्या हो जाएगी हमारे ईटा मैक्सिमम। तो इसकी वैल्यू कितनी है, V M I M divide by P opt, ठीक है। तो that's all about your solar cell. तो Solar cell में बस ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, तो आप अच्छे से फॉर्मूलाज को देख लीजिए तो आप लोगों के क्वेश्चन इससे बनने लग जाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं Photo Diode. देखिए ये भी Solar cell की तरह ही होता है, बस इसमें थोड़ा सा चेंजेस रहते हैं। तो हम लोग देखते हैं कि इसके अंदर क्या चेंजेस रहते हैं। इसमें भी हम लोग क्या करते हैं, पहले हम लोगों ने क्या किया था, एक diode लिया था पीएन जंक्शन diode, उस पर लाइट फॉल कराई थी। अभी भी हम लोग पीएन जंक्शन diode ले रहे हैं, या मैंने इसको सिंबल से रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। आप किसी ऐसे भी कर सकते हैं, इस टाइप से भी आप लोग कर सकते हैं, जो हम लोग अब तक करते आए हैं वैसे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो diode पे मैंने लाइट फॉल कराई। पहले हम लोग Solar cell में क्या कर रहे थे, उसको शॉर्ट सर्किट कर रहे थे, फिर उसमें एक रेजिस्टेंस इंट्रोड्यूस करवा रहे थे। बट अब हम लोग क्या करेंगे, Photo Diode को रिवर्स बायस कर देंगे, ठीक है। हम लोगों ने अब क्या कर दिया, इस सॉरी इस diode को एक फोटो रिवर्स बायसिंग कर दी नेगेटिव जो टर्मिनल है उसको पी से कनेक्ट करके, पॉजिटिव को एन से कनेक्ट करके, ठीक है। अब ये जो Photo Diode होता है ये फोटो कंडक्टिव इफेक्ट पे वर्क करता है, ठीक है। किस पे वर्क करता है? Photo conductive effect. अब ये फोटो कंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है? देखिए फोटो कंडक्टिव इफेक्ट होता है कि जो फोटॉन्स आपके यहाँ पे फॉल कराए गए उनकी वजह से क्या होता है, सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। तो इस इफेक्ट को बोलते हैं फोटो कंडक्टिव इफेक्ट, मतलब फोटोन की वजह से कंडक्टिविटी का इंक्रीज होना फोटो कंडक्टिव इफेक्ट कहलाता है, ठीक है। अब देखिए ये एक diode है, ठीक है। अब इसके अंदर हम लोगों ने एक रिवर्स बायसिंग कर दी, तो रिवर्स बायस के अंदर क्या होता है, एन टू पी एक करंट फ्लो होती है, ये हम सब जानते हैं, एन टू पी एक करंट फ्लो होती है और वो उसको मैंने नाम दे दिया आई रिवर्स, ठीक है। और वो करंट कितनी फ्लो होगी, इतनी फ्लो होगी, ये हम लोगों ने देखा था, ये इक्वेशन हम लोग देख चुके हैं ऑलरेडी। तो ये कितना होगा, I naught e to the power minus Q V R divide by K T minus I naught. मतलब आपका वी आर क्या है, माइनस का वी आर क्या है, जो आप लोगों ने रिवर्स बायस वोल्टेज लगाया वो है। ये इक्वेशन हम लोग ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं, ठीक है ना। रिवर्स बायस के अंदर यही हो जाती है ना, ठीक है। जनरली फिर ये टर्म हम लोग नेग्लेक्ट कर देते हैं और हम लोग क्या करते हैं, माइनस आई नोट को ही कंसीडर करते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को कुछ कुछ बुक में ऐसा सिर्फ आई नोट भी मिलेगा, ठीक है। तो हम पूरा इसको कंसिडर कर रहे हैं। तो एक करंट तो इसकी वजह से हुई, एक करंट जो प्रोसेस आपके Solar cell में हो रही थी ना, Solar cell में क्या हो रहा था कि जब वो लाइट इंसिडेंट हम लोग करवा रहे थे उस केस में क्या हो रहा था, आपके जो एक्सेस कैरियर्स जनरेट हो रहे थे वो ड्रिफ्ट हो रहे थे और उनकी वजह से एन टू पी एक करंट फ्लो हो रही थी। अब वो इफेक्ट यहाँ भी तो होगा, यहाँ भी आप लोगों ने लाइट फॉल कराई है तो अब जंक्शन के अंदर डिप्रेशन विथ के अंदर क्या होंगे, एक्सेस कैरियर्स जनरेट होंगे और एक्सेस कैरियर जनरेट हुए तो वो ड्रिफ्ट होंगे और उनकी वजह से करंट फ्लो होने लग जाएगी फ्रॉम एन टू पी, जिसको हम लोगों ने नाम दे दिया I S C, ठीक है। तो अब इस सर्किट के अंदर हमारे पास दो तरह की करंट फ्लो होने लग गई, एक करंट हो गई I S C और दूसरी है जो वो रिवर्स बायस की वजह से रिवर्स करंट फ्लो होने लग गई, और दोनों के दोनों करंट कहाँ फ्लो हो रही है, एन टू पी फ्लो हो रही है, है ना, एन टू पी फ्लो हो रही है, ठीक है। तो दोनों का सिंपली एडिशन हो जाएगा, ओके क्लियर। और आपको पता है आई रिवर्स आपकी इतनी होती है, ठीक है। तो इसके अंदर भी कुछ फॉर्मूलाज है, एक पूछते हैं इसके अंदर रेस्पॉन्सिबिलिटी और एक पूछते हैं क्वांटम एफिशिएंसी। तो देखिए रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि current divide by optical power, मतलब हमने इनपुट में जो लाइट फॉल कराई है उसकी पावर कितनी है और आपकी जो टोटल करंट है आई, आई क्या था आपका I S C plus I reverse, ठीक है, जो भी रिवर्स बायस की वजह से करंट फ्लो हो रही है वो, तो उनका जो रेशियो होता है वो होता है आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी। और हम लोग क्या करते हैं, जो रिवर्स बायस की जो करंट होती है ना आई नोड, उसको जनरली इग्नोर करते हैं, ठीक है, उसको हम लोग जनरली देखिए ये तो क्या होता है, ये तो ऑलरेडी बहुत लेस होता है, तो इसको हम नेग्लेक्ट कर देते हैं, हमारे पास सिर्फ माइनस आई नोट बचता है। तो आपकी जो आई हो जाएगी वो ऑलमोस्ट इक्वल हो जाएगी I S C plus I naught. But I S C और आई नोट का जब कंपैरिजन करेंगे ना, तब आप इस आई नोट को भी क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं, तो आप आई को ओनली I S C ले सकते हैं, ठीक है। और दूसरी आती है आपकी क्वांटम एफिशिएंसी। दूसरी आती है क्वांटम एफिशिएंसी। क्वांटम एफिशिएंसी होता है number of electron hole pair generated per second divide by number of photons incident per second. मतलब कि आपके एक सेकंड में कितने इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हुए और हमने कितने फोटोन इंसिडेंट करे थे। देखिए तो इसके अंदर क्या हो रहा है, Photo Diode के अंदर आप लोगों ने एक सोलर, एक ये Photo Diode लिया, उस पर लाइट फॉल कराई, ठीक है। तो लाइट फॉल कराई, इसका मतलब क्या, उसके अंदर क्या हो रहा है, फोटोन का इंसिडेंट हो रहा है, ठीक है। तो फोटोन जब इंसिडेंट हो रहे हैं तो उसकी कुछ रेट होगी, जो इंसिडेंस रेट होगी, मतलब किस इन, किस रेट से वो, वो उस पे इंसिडेंट हो रहे हैं, ठीक है। तो वो एक हो गया। और वो जो फोटोन हो रहे हैं, इंसिडेंट हो रहे हैं उस पर, वो फोटोन्स कितने इलेक्ट्रॉन होल पेयर, मतलब कितने एक्सेस चार्ज कैरियर जनरेट कर रहे हैं एक सेकंड के अंदर। मतलब इन शॉर्ट ये क्या है, जनरेशन रेट ही तो है। इन शॉर्ट मतलब ये जनरेशन रेट ही तो है, ठीक है ना, ये हम लोगों ने स्टडी किया है। तो ये पूछा कि कितने जनरेट हुए और कितने आप लोगों ने इंसिडेंट कराए थे, ठीक है। तो ये एफिशिएंसी तो हुई, आपने कितना इनपुट दिया और उस इनपुट का जो काम था कि ईएचपी जनरेट कराना, वो कितना अच्छे से, कितना एफिशिएंटली वो करवा रहा है। तो अब देखिए कि आपकी करंट क्या, करंट का हम लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा था एन क्यू बाई टी, ठीक है। ये करंट होता है, चार्ज फ्लो की रेट को हम लोग करंट बोलते हैं, ठीक है। मतलब टोटल कितने चार्ज हैं और एक चार्ज पर कितना आपका चार्ज रहता है, मतलब कितने चार्ज कैरियर्स हैं एन, और एक चार्ज कैरियर पर कितना चार्ज रहता है, और उसको जब हम लोग टाइम से डिवाइड कर देते हैं तो हमारी क्या आ जाती थी, करंट आ जाती थी। अब ये एन क्या है, नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स है, ठीक है। नंबर ऑफ चार्ज कैरियर हमारे पास यहाँ पर क्या है, ई, ई एंड एच, जो आपके इलेक्ट्रॉन और होल है वही तो है ई एन, ठीक है। तो एन और पर सेकेंड मतलब डी एन बाई टी, तो हमको यहाँ से क्या चाहिए, एन बाई टी। तो एन बाई टी कितना आ जाएगा आपका, आई बाई क्यू, ठीक है। तो ये आपके इसकी वैल्यू कितनी आ गई, एन आई बाई क्यू, ठीक है। और एक चीज, नंबर ऑफ, सपोज करो ये 100 इलेक्ट्रॉन जनरेट कर रहा है और 100 होल्स जनरेट कर रहा है, ठीक है। तो इस केस में आपके एन की वैल्यू 200 हो जाएगी, ठीक है। चार्ज कैरियर, हम लोग यहाँ पे टोटल चार्ज कैरियर की बात कर रहे हैं ना, तो टोटल चार्ज कैरियर आपके 200 हो जाएंगे, ठीक है। ये चीज का ध्यान रखिए। अब हम लोग देखते हैं number of photons incident, number of photon कितने इंसिडेंट हो रहे हैं पर सेकेंड। देखिए सपोज कीजिए जो हमने लाइट फॉल की है उसकी टोटल एनर्जी ई है, जो लाइट हम लोग फॉल करें ना उसकी टोटल एनर्जी ई है, ठीक है। और देखिए आपकी जो एक फोटोन की जो एनर्जी होती है वो कितनी होती है, एच न्यू, ठीक है। मतलब इसका मतलब ये क्या है, ये है टोटल एनर्जी।
Total energy. Total energy मतलब, टोटल एनर्जी का क्या मतलब हुआ, total number of photons multiplied by energy of one photon, है ना। मतलब मैं बोल रही हूँ, मेरे पास, मैं बोल रही हूँ कि सपोज करो मेरे पास ट्वेंटी फोटॉन्स हैं, वो इंसिडेंट हो रहे हैं और आपके हर एक फोटोन की जो एनर्जी है वो थ्री है सपोज करो, तो आपकी टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी, सिक्सटी। ऐसे तो करेंगे, तो बस वही चीज की हुई है, ठीक है। तो ये आपके एनर्जी है किसकी, वन फोटोन की, ठीक है। तो यहाँ से हमको टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स मिल जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ, ये यहाँ पर ई आ जाएगा, ठीक है, दिस इज ई, ये ई इक्वल्स टू है, एनर्जी इक्वल्स टू। तो टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स आ गए यहाँ से कितने, E by energy of one photon, और एनर्जी ऑफ वन फोटोन कितनी है, एच न्यू, तो आ गए एच न्यू। तो ये आपके क्या आ गए, टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स। और हमको क्या चाहिए, total number of photons per second, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, टी से डिवाइड कर देंगे। और आप लोगों को पता है एनर्जी बाय टाइम क्या होता है, पावर, पावर ही तो होता है एनर्जी बाय टाइम, पढ़ा है आप लोगों ने नेटवर्क थ्योरी के अंदर, पावर बाय एच न्यू, ठीक है। तो यही चीज यहाँ पर लिखा हुआ है। अब कौन सी पावर है ये, ऑप्टिकल पावर, क्योंकि हम लोग लाइट वाले, लाइट की पावर की बात कर रहे हैं, तो इसका सिंपल फॉर्मूला हो गया I by Q divide by जो ऑप्टिकल पावर है डिवाइड बाई एच न्यू। तो इससे आप लोग देखिए ये क्या बनेगा, I divide by P opt H nu into Q, ऐसा बन गया। अब देखिए आपका जो आई बाई पी ऑप्ट है वो क्या है, आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी, रेस्पॉन्सिबिलिटी को आर से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा आपका R H nu by Q. तो आपका एफिशिएंसी और जो आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी उसमें भी एक रिलेशनशिप आ गया, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, eta equals to R H nu by Q, ठीक है। तो ये आप लोगों के ऐसे ये फॉर्मूलाज रहते हैं इसके अंदर, तो ये सारे फॉर्मूलाज भी आप लोग माइंड में रखिए, ठीक है। So that's all about your solar cell and photo diode, ठीक है। तो आप लोगों को समझ में आया होगा, ये फॉर्मूलाज आप लोग माइंड में बिल्कुल सेट कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, थैंक यू सो मच।